विडियो भी आखे में दरसलाम आ रहा है विलोग करना तो आता नहीं है हम दोनों को किस तरह की वीडियो बना है क्योंकि अक्सर नहीं हम बूल जाते हैं इसको स्टार्ट कर लें क्योंकि एसी ओमना जाए क्योंकि मेरा तो रोजा है वरह स्टार्ट भाई का भी रोजा है अगया स्टार्ट नहीं थी असले करें छ तो пр None दो अनुंदासे इस अवाई कर दो आतं जा कि मेरा थैनल के लिए वीडियोज मिलेंगी तो कल गए रात गए हैं फ्रासत भाई काम पे तो आज इन से पूछते हैं कितनी यह नहीं की है और कब निकले हैं और कब वापस आए हैं और कैसा काम था तो फ्रासत भाई जरा बताएं कि कैसा काम था और कब निकले हैं असलाम लेकूम सब भई कैसे हैं ठीक ठाक हैं अच्छा असान भई मैं निकला हूँ रात को तकी बन कोई 11 सबा 11 मज़े निकला हूँ और मैंने पहली राइट को इसी है वो येंगो की लिए है अच्छा तो येंगो की राइट मुझे वो छोटी मिली थी तकी बन 4-5 किलो मेट की राइट थी तो मैंने का चले स्टार्ट करने से 5 किलो मेटर की राइट बेतर है सभी है आपने सुझा कि ना होने से कुछ हो जाए तो पिर उसके बाद मैं काफी देर तकी बन कोई 20-25 मेंट कड़ा रहा हूं 20-25 मेंट के बाद मुझे फिर येंगो की राइट मिली है ठीक कर देते हैं अच्छा चले मैं आपके और चीज़ बताना चाहूं कि जब भी आप येंगो की राइट कराएं इन ड्राइव की राइट कराएं तो उसके उपर जो पिक अप लोकेशन है वह आपने टाइप नहीं करनी आपने करनी है ड्रॉप अफ लोकेशन तो आप सोच रह समझाया नहीं कि आपने इस तरह से रही है वह उनको समझाया मैंने उनकर ना पंदरा मिंट नो ने डाली थी बुंदू खान के लिकेशन अच्छा वह फोस्ट फेस फॉर में थी बुंदू खान तो उन्हों ने डाल दी पुंजाब साइटी उदर मुझा पंदरा मिंट पह मैंने का नहीं जी आपकी जो पिक अप्लिकेशन है वह गलत है ठीक है आपने पंजाब साइटी की डाल दी है अच्छा मतलब पंजाब साइटी में बंदू खान था जी बंदू अच्छा आप उदर खड़े थे वह दूसरे फेस फॉर में खड़ी थी तो फिर वह राइड क एक यंगों की विली राइड्स है तो मतलब के मैंने कोई साथ गहंडे काम किया है तो टोटल जोंस है अच्छा तो अर्निंग कितनी आपने मैंने सान भाई अर्निंग किया है तकीवन कोई 600 की 600 कुछ रुबे है उसके ओपर आपने गाड़ी कितना चलाई है मैंने थान जाड़ी जादा नहीं चली आम रूटीन से वैसे देखा जाए तो सांद बाई गाड़ी इस वज़ए से ज्यादा चली है क्यूंकर रमजान में काम स्लो की वज़ा से हैं मतलब आपने पुरा पुरा फैर दिया होगा कि इस वज़ए से कि ना आने से यहाए कि क्योंकर रमजान में यह होता है कि पहले जो 10-15 दिन होते हैं उसमें गाड़ी बहुत जादा होती है और राइड़ें बहुत कम होती है तो इस वज़ए से आपने सोचा होगा कि चलो ना आने से कुछ आ जाना बेतर है कि पूरे-पूरे फैर में उठाओं ताके राइड मिल जाए मिल जाए मिल जाए वरना सान भाई उदर खड़े रहते हैं कि मैंने वह चेक करता रहता है उन्हों वह शो हो रहता है तो हर जगह पे कम से कम 10-15 10-15 गाड़ी है रेड़ी खड़ी होती है खड़ी होती है तो जब आपके पास समझें कि गाड़ी ज्यादा खड़ी हुई है तो उस वक्त आपको पहले ही फेर में राइड पिक करनी पड़ती है अच्छा मुझे यह बताएं कि साड़े अपना 6250 के अपने अने की अपार 600 गी उसके उपर गाड़ी चलाई है एक सुस्तार्ट किलो मीटर तो एड दी अंड पे हम आते हैं कि भी अपना बच्चत कितना हुई है फ्यूल कितने का लग गया होगा एक सुस्तार्ट किलो कितनी एवरे दे रही है आपकी गाड़ी चाहरी है तो 21 के अवरे चाहरी के हिसाब से मेरी गाड़ी का तकीपन कोई 244 रपे का प्ट्रोल लगया उसके बाद आपने मेरे खाल में उनको कमिशन वगरा भी दिया होगा कमिशन कितना आपका बन गया था साम भाई इनका इंडराईव का 12% कमिशन है तो तकीबन कोई 4800 रपे का मैंने इंडराईव पे काम गी है मतलब 4800 600 रपे उनका कमिशन लग गया है तकिरीबन 600 रपे पॉच्छो कुछ रपे बनते हैं तकीबन 600 रपेबन 600 रपे आ हैं की कमिशन अच्छा आप तो उसका ये एंगो का तो मेरे खाल में उफ़ बख़त कार रिए हैं वो डिटेक्ट हो जाता है वो आटोमाटिक उनका मतलब के 3,000 रुपे का आपका खर्चा हो गया होगा जी ठीक है और उसके बाद 32,000 रुपे आपको बच्चत हो गई थीज़ तो माशाले वैसे देखा जाए तो रमज़ान में इतना बच्चत थोड़ी नहीं है ठीक है लेकिन उसके साथ साथ आपको पता है कि गाड़ी ये ब गाड़ी थीज़ाद नहीं हैं तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये थीक नहीं है क्यूंकि यह आपकी मैंटेनश पर आदे पैसे अपकी मैंटेनस पर लेंगे तो कहने का मकसद यह है कि आपको बच्चत हुई है तो लगए तो उसके ओपर चार हजार बचत होनी चा ही है क्योंकि चार-दो-हजार की फ्यूल में आपकी तकरीब जो है तकरीबान हजार-पंद्रह-सो की मेंटेनिस हो जानी है आप पूछने की मेंटेनिस हो गया बाकी गाड़ी का काम हो गया उसके अलावा यह चीज़ होते हैं कि चोटी-मूटी खराशें भी लग जाते हैं ल जला सकते हैं इन ड्राइवर और उस पे आप गाड़ी नहीं जला सकते हैं क्यों उसने काम ज्यादा निकालना है तो तब बंदे को समा जाती है कि भाई ये क्या किए ये तो मुझे वही पैसे बज़ते रहे हैं जो मेंटेनिस के हैं इस वज़ा से देखा जाए तो तीन हजार सकति है ज़य से नहीं के और भी और अटती है ने श्रह आउजा के लिवे हीड़ारे को शाण से आप आठेश होओ और गूंते हम छिए स्साइर कंसे रोजे तक रोज स्लो होता है तो अभी हमें फिर आप इजाज़ा दें इन्शाला हम नेक्स विलॉग में आपको मिलेंगे उसमें आपको बताएंगे मज़ीद information जो है आप आपको देंगे कि रमज़ान में आप काम कैसा हुआए क्योंकि कुछ दिन गुजर गया है आज माशाला कित्वा रोजा चल आपारोजा है तो इन्शाला है पंदर्में रोजे के बाद काम माशाला अच्छा होगा है तो उसके बाद हम आपको ये भी बत मैं बताउंगा कि दिन का टाइम रमदान में कैसा काम है चले ठीक है आज आप दिन को जाएं फिर इंचालला देखते हैं कि दिन को आपने क्या किया तो इंचालला नेक्स्ट वीडियो में आप बताइंगे कि दिन को काम करने में कितना अर्निंग हुई है और कितना बचत लिए तब तक इजाज़त दीजिए अल्हाफिस